हे गाइस, हाय, आज हम सीखने वाले हैं कि power of a lens क्या होता है। एक एक्सट्रीमली इंपॉर्टेंट टॉपिक है, दो मार्क्स सवाल हर साल इसमें आता ही आता है। चलिए सीखते हैं क्या होता है। ठीक है, पावर का डेफिनेशन स्टैंडर्ड होता है reciprocal of focal length of a lens, one upon F, जहां पर आपको बहुत इंपॉर्टेंटली याद देना है कि यहां पर जो फोकल लेंथ होगा वो मीटर में होगा, मीटर में ही होना चाहिए, सेंटीमीटर लेके पावर मत निकालना, गलत हो जाएगा। अगर आप मीटर में लोगे फोकल लेंथ तो पावर की एसआई यूनिट हो जाती है डायोप्टर। क्या होती है? डायोप्टर। बोर्ड एग्जामिनेशन में पूछा जाता है कि भाई डायोप्टर का डेफिनेशन बताओ क्या होता है, तो सिंपल सी बात है, dioptre is the SI unit of power when the focal length of that lens is in metre. Simple सी बात, और कुछ ज्यादा मत सोचना। ठीक है, ये हो गया सीन। अब आगे बढ़ते हैं समझने के लिए भाई पावर लेंसेज को कैसे डिफाइन करेंगे। देखो यहाँ पर ध्यान से, पावर का एक और डेफिनेशन होता है, the ability of a lens to converge और डाइवर्ज लाइट रेस। मतलब इसका मतलब है कि भाई जितना ज्यादा कन्वर्ज करता है एक लेंस उतना ही ज्यादा पावरफुल होता है, जितना कम करता है कन्वर्ज उतना ही लेस पावरफुल होता है। डाइवर्ज के केस में भी सेम सीन है। जैसे यहां पर आप देखो, यहां पर एक लेंस है, दो लेंस है, दूसरा लेंस है। तो इस लेंस में अगर आप देखोगे तो पावर ज्यादा है कम है, क्योंकि देखो लाइट रेज आई और इतना वक्त लगा उस इस लेंस को कन्वर्ज करने में। वहीं अगर मैं इस लेंस की बात करूं तो लाइट रेस आई और यहीं पे कन्वर्ज कर दिया, है कि नहीं। और आप यहाँ पे देख भी सकते हो जहां पे कन्वर्ज होता है उसको फोकल लेंथ कहते हैं। यहाँ पर देखो फोकस कितना ज्यादा है, पावर कम है। यहाँ पे देखो फोकल लेंथ कम है लेकिन पावर ज्यादा है, करेक्ट। इसलिए हमने बोला था power is inversely proportional to focal length और रेसिप्रोकल। तो जितना जल्दी कोई लेंस कन्वर्ज कर दे या डाइवर्ज कर दे उसको ज्यादा पावरफुल कहते हैं, जितना कम कर रहे हैं वो उसको कम पावरफुल कहते हैं। और ये भी याद रखिए कि भाई thin lenses are less powerful and thick lenses are more powerful. ये एग्जामिनेशन का दूसरा सवाल भी है। तो मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। Until this, Abhishek signing off, peace.